नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका हार्दिक स्वागत है। आ गई है Ugc net exam की आंसर की। सो ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, जानिए आप पास हो चुके हैं या फेल हैं, आप इसमें पूरा चेक कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट, इस अपडेट को पूरा देखिए, आपको इसमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। सो, मैं आ चुका हूँ E LEARN MARKETS dot com website पर। इसका लिंक आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे आप इजीली इस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। सो, देखिए, आपको मैं फ्री कोर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखा है ट्रिपल नाइन, लेकिन आप इसे बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। ज़ीरो रुपये में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स ज्वाइन आपका फ्री में होगा और साथ में आपको इसमें सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ होगा। मैं बात करता हूँ यहाँ पे शेयर मार्केट के फ्री कोर्स के बारे में। आपको पता है कि आजकल शेयर मार्केट की बहुत ज़्यादा डिमांड है, उसके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शेयर मार्केट होती क्या है, इसमें इन्वेस्ट कैसे किया जाता है, ए टू जेड जानकारी आपको यहाँ पे इस कोर्स के अंदर मिलेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में, और साथ में मिलेगा आपको फ्री सर्टिफिकेट, और आप इसे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। Ugc net जैसे देखिए आपका एग्ज़ाम हो चुका है, अभी इसमें टाइम काफ़ी है नेक्स्ट सेशन में, तो आप अपने टाइम को यूटिलाइज़ कर सकते हैं इस कोर्स को ज्वाइन करके, जो कि बिल्कुल फ्री है। कोर्स के फीचर आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए लैंग्वेज हिंदी है, जो कि आपको बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में समझाया जाएगा, और इसकी वैलिडिटी है तीन साल के लिए। सो, आप इसे ENROLL कर सकते हैं। ENROLL करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप इसे साइन इन कर सकते हैं गूगल, फेसबुक से, और आप इसमें डायरेक्ट भी आप यहाँ पे जाके साइन इन कर सकते हैं। साइन इन करने के बाद देखिए आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे कोर्स की पूरी डिटेल है कि तीन साल का कोर्स है, यहाँ पे इसकी वैलिडिटी तीन साल की, आप इसे पूरा जब मर्जी आप इसे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ENROLL नाउ पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे ऐसा ओवरव्यू आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको पे नाउ का ऑप्शन, आपको कुछ भी पे नहीं करना, आपको जस्ट यहाँ पे मेरा कूपन कोड ये ऑप्शन आ रही है ना, यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है SB100। तो जैसे आप इसे यूज़ करेंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पे कूपन सक्सेसफुली हो गया है। जहाँ पे ट्रिपल नाइन लिखा था यहाँ पे आ गया है ज़ीरो। तो आपका ये मेरा आपको कोड यूज़ करना है SB100, तो आपका कोर्स ये बिल्कुल ज़ीरो में हो जाएगा। तो आपको स्टार्ट लर्निंग के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका कोर्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सो आ गया है Ugc net का सबसे बड़ा नोटिस, जिसमें बताया गया है कि आपकी जो आंसर की है वो रिलीज़ कर दी गई है। अब आप अपना जो आंसर की है उसे चेक कर सकते हैं। जैसा आपने एग्ज़ाम दिया था ना, उसके अकॉर्डिंग जैसे आपने क्वेश्चन के आंसर लगाए थे, क्या वो सही है गलत है, आप उसे चेक कर सकते हैं। सो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, देखिए ये फाइनल आंसर की नहीं है, ये प्रोविजनल आंसर की है, यानी कि इसके बाद जो फाइनल आंसर की आएगी। यहाँ पे आपको लगता है कि अगर आपने जो आंसर दिया है वो सही था, लेकिन एनटीए ने उसे गल, गलत कर दिया, वो सही होना चाहिए था, तो आप उसे चैलेंज भी यहाँ पे कर सकते हैं। सो देखिए आंसर की चैलेंज यहाँ पे निकली है फेज़ वन, फेज़ टू, फेज़ थ्री के लिए दिसंबर 2021 से जून 2022 के लिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या है कि मैं आपको बता दूं कि जो डेट है आंसर की वो, की वो कब तक की है, वो है 18 से बीस अक्टूबर की। यानी कि देखिए अठारह, उन्नीस, बीस, तीन दिन में आप इसे आंसर की को चेक कर सकते हैं। शाम पाँच बजे के बाद ये आंसर की यहाँ पे हट जाएगी। और लास्ट डे फॉर पेमेंट किसके लिए है? अगर मान लीजिए कि आपको कुछ भी लगता है कि क्वेश्चन आंसर गलत है, ये आंसर गलत है, तो आप उसे चैलेंज कर सकते हैं। पर क्वेश्चन की जो फ़ी है वो दो सौ रुपये रहेगी, तो आप उसे आराम से चैलेंज कर सकते हैं। ये नॉन रिफंडेबल है, आप इसे यहाँ पे देख सकते हैं। पहले देखिए एक हज़ार रुपये फ़ीस थी, लेकिन अभी दो सौ रुपये रखी गई है, जो कि नॉमिनल फ़ी है। तो जैसे मान लीजिए आपके पांच क्वेश्चन एन टी ए ने गलत कर दिया, आपको लगता है कि वो सही थे, तो आपको दो सौ रुपये पर क्वेश्चन के हिसाब से एक हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। एक क्वेश्चन लगता है तो आपको दो सौ रुपये यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपकी आंसर की है वो चौदह अक्टूबर तक नहीं है, ये नौ जुलाई से स्टार्ट होके जो आपका एक अक्टूबर तक था एग्ज़ाम, उस तक की आंसर की यहाँ पे आई है। अब आप देखिए कहेंगे कि आठ तारीख, दस तारीख, उसके बाद ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह की जो एग्ज़ाम की तारीख है, तो उसकी आंसर की की देखिए आप यहाँ पे चैलेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे स्पेशली यहाँ पे दिन बताए हुए आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट नौ जुलाई से लेके सीधे ही एक अक्टूबर तक यहाँ पे बताया है, ठीक है। उसके बाद चौदह अक्टूबर की कोई यहाँ पे बात नहीं की गई है। हो सकता है कि नेक्स्ट अपडेट में आप उसका आंसर की चैलेंज कर सकते हैं। सो देखिए सबसे पहले आपको Ugc net की वेबसाइट पे जाना है। उसके बाद देखिए आपको अपना application number, date of birth डालना है। व्यू क्वेश्चन पेपर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आपका क्वेश्चन पेपर था वो आपका वहाँ पे आ चुका है, तो आपको वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक टू व्यू के ऊपर चैलेंज आंसर की करना है। करेक्ट करेक्ट ऑप्शन आईडी को चूज़ करना है। उसके बाद save your claim and fee pay कर देना है, तो आपको वहाँ पे आंसर की आपका चैलेंज हो जाएगा। आप किस बिहाफ पे कह रहे हैं कि आपका आंसर सही है, आपको किसी बुक का या कुछ भी है उसका पेज नंबर, बुक का नाम वगैरह सब कुछ आपको अच्छे से देना होगा। तो आप इस तरह से आंसर की चैलेंज कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए देखिए आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं नीचे की नीचे दिए गए नंबर पे, तो आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो अभी जिनका आठ से लेकर चौदह अक्टूबर के बीच में है उनकी आंसर की जो चैलेंज के लिए अभी नया नोटिस आएगा तब तक उसका वेट करते हैं। जिन बच्चों का एक अक्टूबर तक एग्ज़ाम हो चुका है वो आंसर की चैलेंज कर सकते हैं। तो बाकी जानकारी आपको मैंने दे दी है यहाँ पे। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। सो टेक केयर, जय हिंद।